Hello students, welcome to our online platform. Myself engineer PP sir, your physics mentor. बच्चों आज का अपना जो टॉपिक है ये है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, स्थिर वैद्युतिक का ही अपना अलग नेक्स्ट आपका टॉपिक है विद्युत विभव। तो आज के लेक्चर में अपन बात करेंगे क्या विद्युत विभव होता है, किस तरीके से डिफरेंट अलग-अलग शेप साइज के लिए अपन विद्युत विभव और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैलकुलेट करते हैं। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक विद्युत विभव। तो बच्चों विद्युत विभव की अपन बात करते हैं। विद्युत विभव होता क्या है, कैसे इसको परिभाषित करते हैं। तो इसका सिंपल सा कॉन्सेप्ट आपको ध्यान रखना है कि भाई जब भी अपन विद्युत विभव की बात करते हैं तो मान लो कि भाई ये कोई आवेश है Q, और यहां पर हम इसके विद्युत क्षेत्र में अनंत से लेके आ रहे हैं किसी इकाई धनावेश को, Q naught is equal to plus, plus one coulomb आवेश को। इस Q naught को बच्चों हम बोलते हैं इकाई परिमाण का धनावेश, जिसको हम परीक्षण आवेश भी बोलते हैं, इकाई धनावेशित परीक्षण आवेश। तो इस इकाई परिमाण के धनावेश को अनंत से किसी अन्य आवेश के विद्युत क्षेत्र में किसी भी बिंदु तक लाने में जो किया गया कार्य है बच्चों, इसी कार्य को हम बोलते हैं विद्युत विभव। तो इसको मैथमेटिकली हम कैसे परिभाषित करते हैं, गणितीय रूप में हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, V is equal to W upon Q naught. तो अगर मैं Q naught को बोलता हूं प्लस एक कुलाम, तो देखिए यहां से V की वैल्यू इक्वल होगी W के। इसका मतलब इसको हम कैसे परिभाषित करेंगे, कैसे डिफाइन करेंगे कि भाई किसी भी इकाई परिमाण के धनावेश को अनंत से किसी अन्य आवेश के विद्युत क्षेत्र में लाने में किया गया कार्य होगा विद्युत विभव। अब देखिए अगर यह बोल दिया जाए कि भाई हमारा ये जो आवेश है ये अनंत पे रखा हुआ है, आवेश को हमने यहाँ पर ले जाने में कोई कार्य नहीं किया, अनंत पे नहीं, अनंत पे है, तो इसका मतलब क्या हो गया यहाँ पर इस स्थिति में किया गया कार्य हो जाएगा शून्य। अगर आवेश हमारा अनंत पे ही रखा हुआ है तो इसको लाने में कोई कार्य नहीं होगा, अर्थात उस स्थिति में हम विभव मानते हैं शून्य, कोई कार्य नहीं हुआ मतलब विभव का मान हो गया जीरो। तो अनंत पे विभव का मान होता है बच्चों जीरो। यदि मैं इसके एसआई मात्रक की बात करता हूं तो विभव का एसआई मात्रक होता है वोल्ट, या हम इसके फॉर्मूले से कह सकते हैं जूल पर कुलाम, जूल प्रति कुलाम, या बच्चों आप इसको बोल सकते हो वोल्ट। और इसका जो सीजीएस मात्रक है जिसको आप बोलते बोल सकते हो ईएसयू मात्रक, ये सीजीएस मात्रक होता है बच्चों इसका स्टेट वोल्ट, स्टेट वोल्ट इसको बोलते हैं स्टेट वोल्ट। तो वोल्ट और स्टेट वोल्ट में क्या रिलेशन होता है, एक स्टेट वोल्ट में होते हैं बच्चों 300 वोल्ट, एक स्टेट वोल्ट में होते हैं 300 वोल्ट। ये संबंध होता है यहां पर सीजीएस और एसआई मात्रक में। अगर हम इसकी विमीय सूत्र की बात करते हैं, हम इसकी विमा की बात करते हैं, तो इस वाले फॉर्मूले से आप इसकी विमा निकाल सकते हो। आपको पता है कि भाई W हो गया आपका कार्य, तो बच्चों कार्य के लिए यहाँ पर हो गया M one L two T minus two और इसको डिवाइड कर दिया मैंने आवेश की विमा से, जो कि है ए वन टी वन। इसको हम रीअरेंज करते हैं, पुनर्व्यवस्थित करते हैं, तो बच्चों इसकी विमा मिलती है M one L two T minus three A minus one. तो ये हो गई आपकी विभव की विमा। <clears throat> चलिए बच्चों इसी तरीके से अपन बात करते हैं कि भाई विद्युत विभव कितने प्रकार के हो सकते हैं। तो जनरल टॉपिक है, कोई ज्यादा इसमें आपको पैनिक लेने की जरूरत नहीं, कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा, आपके समझदारी के लिए है ये चीज। विभव को बच्चों आप कह सकते हैं धनात्मक विभव, ऋणात्मक विभव, शून्य विभव। तो धनात्मक विभव होगा धनावेश के कारण, ऋणात्मक विभव होगा ऋणावेश के कारण। सीधी सी बात है। विभव होती है अदिश राशि, विभव होता है बच्चों अदिश। अब अदिश होगा तो यहाँ पर हम आवेश का जो चिन्ह है वो भी साथ में लेंगे। तो आवेश का चिन्ह साथ में लेने का मतलब कि अगर आवेश आपका धनावेशित है तो विभव होगा धनात्मक, और अगर आवेश आपका ऋणात्मक है तो विभव भी होगा ऋणात्मक। तो सिंपल सी चीज आपको ये ध्यान रखनी है। चलिए भाई इसी के बाद अपन बात करते हैं बिंदु आवेश के कारण विभव। तो जैसे अपन विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की बात करते हैं बिंदु आवेश के कारण, वैसे ही हम विभव की भी कैलकुलेशन करते हैं बिंदु आवेश के कारण। तो बच्चों बिंदु आवेश के कारण विभव, मान लो कि भाई कोई क्यू आवेश है और उससे आर दूरी पर आप निकालना चाह रहे हो विभव, तो बिंदु आवेश के लिए विभव की वैल्यू होती है V is equal to K Q upon R. R होती है दूरी। यहाँ से एक चीज क्लियरली अपने को पता चल रही है कि भाई विभव का मान जो है वो दूरी पर निर्भर करता है, दूरी बढ़ेगी तो विभव का मान घटेगा। इसका मतलब अगर इसके ग्राफ की हम बात करें तो आर और वी में बच्चों ये ग्राफ होता है इस तरीके से डिक्रीजिंग, ये ग्राफ हो गया विभव और दूरी के साथ में। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करते हैं। यहां पर बच्चों साथ ही बात करी गई है अध्यारोपण के सिद्धांत की। तो अध्यारोपण का सिद्धांत ये हमने विद्युत क्षेत्र के लिए पढ़ा हुआ है, ये हमने कूलाम बल के लिए भी पढ़ा हुआ है। तो बच्चों यहां से अपन कह सकते हैं कि भाई अगर एन आवेशों का कोई निकाय है या कोई बहु आवेशी निकाय है, उसमें किसी बिंदु पर आपको परिणामी विभव निकालना है। देखिए जैसे इस वाले डायग्राम में मान लो इस बिंदु P पर आपको परिणामी विभव निकालना है और ये इस तरीके से कई सारे आवेश यहाँ पर आपको दिए हुए हैं, तो P बिंदु पर परिणामी विभव का मान हो गया बच्चों प्रत्येक आवेश के कारण विभव का बीजगणितीय योग। ये होती है अदिश राशि, इसलिए बच्चों हम बात करते हैं यहाँ पर बीजगणितीय योग की, बीजगणितीय योग। तो ये होता है आपका अध्यारोपण का सिद्धांत विभव के लिए अगर कई सारे आवेशों का एक निकाय हमें दिया हुआ हो। चलिए बच्चों उसके बाद हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट नोट की। दो समान परिमाण व विपरीत प्रकृति के आवेशों के मध्य बिंदु पर विभव का मान हमेशा शून्य होगा। क्यों? क्योंकि पर, उनकी प्रकृति विपरीत है, दिशा समान है, तो दोनों के कारण से विभव परिमाण में समान और दिशा में विपरीत, या हम ये कह सकते हैं एक की वजह से प्लस वी होगा तो दूसरे की वजह से माइनस वी, तो वी की वैल्यू तो होगी जीरो, लेकिन विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी नॉन जीरो, अशून्य।
यदि दो समान एवं एक ही प्रकृति के आवेशों को मिलाने वाली रेखा हो तो बच्चों अब उस रेखा पर मध्य बिंदु पर विभव की वैल्यू होगी अशून्य, लेकिन विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी शून्य। यदि समान प्रकृति के हैं और समान परिमाण के हैं तो उनके मध्य बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी ज़ीरो, क्योंकि बच्चों विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है सदिश राशि और दो समान प्रकृति के आवेश हैं तो दोनों के कारण से विद्युत क्षेत्र की तीव्रताएँ होगी उस बिंदु से बाहर या अंदर की ओर, तो कहीं ना कहीं बीच वाले बिंदु पर आपको परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता मिलेगी ज़ीरो। नेक्स्ट, सतत आवेश वितरण के कारण विभव। अगर आवेश का वितरण आपका सतत रूप से हो तो विभव की वैल्यू हम कैसे कैलकुलेट करते हैं? तो बच्चों बड़ा सिंपल सा इसका कॉन्सेप्ट है। पहले हम उस सतत पृष्ठ पे किसी अल्प भाग के लिए विभव कैलकुलेट कर लेते हैं और कंप्लीट के लिए कैलकुलेट करना होता है तो हम कर देते हैं उसका समाकलन। तो मान लिया कि अल्प भाग में आवेश का मान dq था तो संपूर्ण भाग के लिए बच्चों अपन ने कर दी इसकी कैलकुलेशन। तो जैसे dv is equal to, अगर मैं अल्प आवेश की बात करता हूं तो वहां पर हो गया विभवांतर, विभव की वैल्यू हो गई k d q upon R. तो अगर मैं कुल निकालना चाहूं तो हमें यहां पर समाकलन करना होगा v का, तो k अपॉन are तो हो गया बच्चों यहां पर नियतांक, और आप समाकलन कर दोगे dq का। तो इस तरीके से आप सतत आवेश निकायों के लिए कैलकुलेट कर सकते हो विभव की वैल्यू। विभव का ग्राफीय निरूपण। तो अभी जैसा कि मैंने शुरू में आपको बताया कि भाई विभव जो है वो दूरी के साथ में घटता है। विभव की वैल्यू जैसे जैसे दूरी बढ़ेगी वैसे वैसे विभव का मान घटते जाता है। तो यहां पर सेम वही चीज यहां पर समझाई गई है, सेम उसी चीज को यहां पर हम देखते हैं। देखिए ये दो डायग्राम्स की हेल्प से अपन ने बात करी है। पहले वाले डायग्राम में एक प्लस क्यू आवेश है, दूसरा माइनस क्यू आवेश है। दो ऐसे आवेशों का निकाय है जो परिमाण में समान और प्रकृति में विपरीत है। तो यहां पर जैसे इनके बीच की दूरी जो x है वो बढ़ती है तो देखिए बच्चों यहां पर विभव की वैल्यू घटती है। लेकिन अगर दोनों समान प्रकृति के होते हैं तो विभव की वैल्यू पहले घटती है और उसके बाद में इसकी वैल्यू बढ़ते हुए जाती है। चलिए बच्चों इसके बाद बात करते हैं अपन विभवांतर की। तो अब नाम से ही पता चल रहा है विभवांतर का मतलब क्या हो गया, विभव का अंतर। इसका मतलब विद्युत क्षेत्र में किसी आवेश के विद्युत क्षेत्र में कोई दो बिंदु हैं आपके, मान लो कि ये बिंदु है ए और बी, तो इन ए तथा बी बिंदुओं पर यदि मैं विभव बोलता हूं वी ए वी बी, तो बच्चों इन दोनों बिंदुओं के मध्य जो विभव का अंतर है वो हो गया आपका विभवांतर। इसको आप कह सकते हो डेल we से रिप्रेजेंट कर सकते हो, इसको आप वी ए बी कह सकते हो, इसको आप वी बी ए कह सकते हो। तो del V is equal to बच्चों ये हो गया V B minus V A, ये हो गया आपका विभवांतर। अगर हम मात्रकों की बात करते हैं तो विभवांतर के लिए एसआई मात्रक और विमाएं जो है वो समान होती है विभव के। ये भी विभव की तरह अदिश राशि होती है, इसकी कोई दिशा नहीं होती। इसको हम अगर परिभाषित करें तो कैसे परिभाषित करेंगे कि भाई किसी इकाई परिमाण के आवेश को किसी इकाई परिमाण के आवेश को मान लो कि भाई ये प्लस एक कुलाम का आवेश है, इसको किसी अन्य आवेश के विद्युत क्षेत्र में एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य होता है आपका विभवांतर। तो आप कह सकते हो कि भाई del V is equal to work done from A to B, A से बी तक ले जाने में किया गया कार्य। तो बच्चों इसको हमने दर्शा दिया डब्ल्यू ए बी से अपॉन क्यू नोट। तो ये हो गया इसका मैथमेटिकल रिलेशन जो आपने अभी परिभाषा से देखा। चलिए बच्चों नेक्स्ट अपन बात करते हैं यहाँ पर आगे, मानक आवेश वितरणों के कारण विद्युत क्षेत्र एवं विद्युत विभव। तो अब अपन अलग-अलग मानक आवेश वितरणों के लिए बात करेंगे विद्युत क्षेत्र की और विद्युत विभव की। तो देखिए बच्चों, अगर मैं सबसे पहले बात करता हूं बिंदु आवेश की, तो मान लो कि कोई बिंदु आवेश है Q और इससे R दूरी पर आपको निकालनी है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और विद्युत विभव। तो बच्चों विद्युत क्षेत्र की तीव्रता तो होती है K Q upon R square, E is equal to K Q upon R square. विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है सदिश राशि, ये हमने पहले बात की हुई है, सदिश राशि होती है तो इसकी दिशा होगी। तो बच्चों दिशा क्या होती है विद्युत क्षेत्र के लिए? धनावेश से तो दूर और ऋणावेश के अंदर, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। किसी भी आवेश से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जब आप कैलकुलेट करते हो तो अगर वो आवेश धनावेशित है तो उससे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी दूर और ऋणावेशित है तो उसके अंदर। तो दूर या अंदर मतलब होगी तो इस आर के अनुदिश। तो बच्चों इसको सदिश रूप में आप दर्शाने के लिए साथ में लगा देते हो आर कैप। तो आर कैप क्या बताता है? आर सदिश की दिशा में इकाई सदिश, जो कि दिखाता है किसको? दिशा को। इसी तरीके से अगर मैं आर दूरी पर विभव की बात करूं तो जैसे अभी अपन ने पीछे देखा था भाई V is equal to होता है के क्यू अपॉन आर. दोनों ही स्थितियों में एक चीज ये क्लियर है कि दूरी बढ़ने पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी घटती है और विभवांतर भी घटता है, लेकिन यहां पर इसकी निर्भरता होती है एक बटा आर स्क्वायर पे और यहां पर विभव की निर्भरता होती है एक बटा आर पे। तो बच्चों ये अपन ने जनरल बात करी है। <clears throat> चलिए इसी में थोड़ा सा और हम कॉन्सेप्ट ऐड करें। अब अगर ये बोल दिया जाए कि भाई दोनों आवेशों के, उस बिंदु आवेश से उस बिंदु P के बीच में अगर कोई परावैद्युत माध्यम रख दिया जाए तो अब किस तरीके से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और विद्युत विभव की वैल्यू यहां पर चेंज होगी। तो बच्चों सिंपल सी चीज आपको ध्यान रखनी है, जैसे ही आप रख देते हो परावैद्युत माध्यम, बिंदु आवेश Q एवं प्रेक्षण बिंदु P के मध्य अगर दो परावैद्युत माध्यम रख दिए जाए तो बच्चों एक परावैद्युत माध्यम रखने पर आपको सिंपल सी चीज ध्यान रखनी है कि जो प्रभावी दूरी है आर इफेक्टिव है वो बन जाती है T इंटू रूट के।
T into root K T होती है उस प्रावैद्युत माध्यम या उस प्रावैद्युत स्लैब की, उस पट्टिका की मोटाई, और के होता है उसका प्रावैद्युतांक। तो यहाँ पर देखिए, अगर दो अलग अलग मोटाइयाँ T1 T2 की आपके प्रावैद्युत माध्यम है और इनके प्रावैद्युतांक आपको दे दिए K1 K2 तो बच्चों अब यहाँ पर जो प्रभावी दूरी है वो बन जाएगी T1 root K one plus T two root K two तो हमारा फॉर्मूला क्या था? K Q upon R square तो के क्यू और आर आर इफ़ेक्टिव की जगह क्या आ जाएगा? एक के लिए मैंने क्या बोला? टी रूट के तो दो है तो क्या हो गया? T one root K one plus T two root K two ये बन गई यहाँ पर प्रभावी दूरी। और सेम चीज़ यहाँ पर स्क्वायर होगा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता में और विभव में बिना स्क्वायर के वैल्यू होगी सिंगल पावर के साथ में, एक घात के साथ में तो एज इट इज़ आपने लिख दिया। तो बच्चों ये हो गया एक कॉन्सेप्ट। चलिए अब अपन बात करते हैं यहाँ पर <clears throat> कि अगर कोई रेखीय आवेश हो, रेखीय आवेश हो, आवेश का वितरण यदि किसी सरल रेखा में हो तो उस स्थिति में विद्युत क्षेत्र और विद्युत विभव क्या होता है? तो देखिए बच्चों, ये हमने मान लिया कि भाई कोई धनावेश है जो L लंबाई में वितरित है यहाँ पर तो इससे किसी R दूरी पर कोई बिंदु ले लिया P और यहाँ पर बच्चों हम निकालना चाह रहे हैं परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो जैसा कि अपन जानते हैं कि भाई विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है सदिश राशि तो बच्चों हम यहाँ पर लेते हैं, दो अल्पांश ले लिए हमने यहाँ पर और इनकी वजह से हमने विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ही निकाली। ये नीचे वाला कोण हमने बोल दिया अल्फ़ा है, ऊपर वाला कोण हमने बोल दिया बीटा है यहाँ पर। तो बच्चों सिंपल सा कॉन्सेप्ट होता है यहाँ पर कि हम किसी अल्पांश के लिए निकाल के और यहाँ पर कैलकुलेशन करते हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की। देखिए ये भी यहाँ पर प्लस क्यू आवेश है तो इसके लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ये हो गई बाहर की ओर, यहाँ पर भी हो गई बाहर की ओर। आप यहाँ पर इसके घटक करते हो तो आप घटक से यहाँ पर कैलकुलेशन इसकी कर सकते हो। क्षैतिज और ऊर्ध्व घटकों में आप वियोजित करते हो। तो देखिए बच्चों एक्स दिशा में जो विद्युत क्षेत्र है, अगर मैं यहाँ पर आवेश को ले लूँ रेखीय घनत्व के रूप में, लैम्डा के रूप में, लैम्डा इज इक्वल टू होता है आपका Q upon L. Lambda is equal to होता है Q upon L, इकाई लंबाई में आवेश का मान। इसको बच्चों आप बोलते हो रेखीय आवेश घनत्व, रेखीय आवेश घनत्व। तो अगर मैं लैम्डा के रेस्पेक्ट में बात करूँ तो बच्चों ये हो गया इसका relation K lambda upon R sine alpha plus sine beta, K lambda upon R sine alpha plus sine beta, और यहाँ पर बोल दिया K lambda upon R cos beta minus cos gamma. ये हो गया वाई दिशा में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान और ये हो गया एक्स दिशा में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान। तो रटने की कोई ज़रूरत नहीं, कॉन्सेप्ट मैंने सिंपल आपको समझाया है। देखिए यहाँ से अगर आप घटक इसके करते हो तो ये अल्फ़ा ये बीटा, तो अगर ये कोण अल्फ़ा तो बच्चों यहाँ पर ये सामने वाला कोण ये भी हो गया आपका अल्फ़ा, और ये कोण बीटा तो यहाँ पर आप कह सकते हो ये वाला कोण भी हो गया आपका बीटा। अब आप इसके घटक करते हो तो देखिए दोनों के क्षैतिज घटक तो समान दिशा में होंगे, इसलिए यहाँ पर dq cos beta dq cos alpha, dq cos alpha dq cos beta, ये बीटा ये बीटा, ठीक है। तो ये इस तरीके से आप इसके कंपोनेंट कर सकते हो। यहां से ये चीज जो हमने बताई कंपोनेंट वाली बच्चों, ये आप इजीली इस वाले रिलेशन से आप निकाल सकते हो। और देखिए ये हमने क्षैतिज इसको बढ़ा दिया और ये हमने इसको इधर बढ़ा दिया, ये अल्फा तो ये एंगल अल्फा और ये बीटा तो ये बीटा, ठीक है। तो यहां से आप निकाल सकते हो ई एक्स ई वाई की वैल्यू। अब देखिए यदि alpha is equal to beta हो, देखिए अलग अलग कंडीशंस देखते हैं। यहां पर आर्बिट्रेरी कोई भी कोई एंगल हमने कंसीडर कर लिए, अगर यहां पर बोल दिया जाए कि भाई अल्फा की वैल्यू इक्वल है बीटा के, तो उस स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बन जाती है टू के लैम्डा अपॉन are sine alpha, और वाई दिशा में विद्युत क्षेत्र का मान हो जाता है जीरो, क्योंकि कोस अल्फा कोस अल्फा हो गया जीरो। यदि लंबाई, इस चालक तार की लंबाई को हम अनंत मान लें, तो इसकी लंबाई को यदि हम अनंत मान लें तो देखिए बच्चों डायग्राम से अपन देखें, अनंत लंबाई का ये चालक तार होगा, तो ये जो बिंदु P से हम इन बिंदुओं को मिलाएंगे, इन आवेशों को मिलाएंगे, तो कहीं ना कहीं अनंत पर मिलते हुए प्रतीत होंगे। इसका मतलब अल्फा और बीटा दोनों की वैल्यू बन जाएगी यहाँ पर 90 डिग्री। और जैसे ही अल्फा बीटा की वैल्यू 90 डिग्री बनती है तो देखिए x की वैल्यू तो साइन नब्बे, टू के लैम्डा अपॉन are हो गई, और y की वैल्यू जीरो थी, तो परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता आती है टू के लैम्डा अपॉन are, किसके लिए, अनंत लंबाई के चालक तार के कारण। तो ये डेरिवेशन बच्चों आपने गाउस के नियम में भी पढ़ा होगा कि गाउस के नियम में आपने पढ़ा होगा किसी अनंत लंबाई के समावेशित चालक तार के लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है टू के लैम्डा अपॉन are. इसको आप जनरल तरीके से भी कैलकुलेट कर सकते हो। यदि alpha is equal to zero degree, अगर हम ये बोल दें कि भाई अल्फा की वैल्यू जीरो डिग्री है और बीटा की वैल्यू है पाई बाई टू, उस स्थिति में ई एक्स और ई वाई की वैल्यू समान होगी और बच्चों ये हो जाएगा के लैम्डा अपॉन are, के लैम्डा अपॉन are. तो अगर हम परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालते हैं तो ये हो गया रूट टू के लैम्डा अपॉन are. इस तरीके से भी आप इसकी कैलकुलेशन कर सकते हो। सेम तरीके से अगर हम विभव कैलकुलेट करें इस एल लंबाई के चालक तार के लिए, तो बच्चों यहां पर देखिए इसका रिलेशन होता है V is equal to lambda upon two pi epsilon naught, और ये फंक्शन बन जाएगा लॉग का, जिसमें हो गया root of R square plus L square minus one upon root of R square plus L square plus one. यहां पर आर तो वो दूरी है जहां पर आप उस चालक तार से विभव की वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हो, एल है उस चालक की लंबाई और लैम्डा है उसका रेखीय आवेश घनत्व। यदि बच्चों इसको भी कंसीडर कर लिया जाए कि भाई चालक तार हमारा अनंत लंबाई का है, तो उस स्थिति में देखिए सिर्फ और सिर्फ आपका रिलेशन बन जाता है V is equal to Minus lambda upon two pi epsilon naught into log E R और साथ में इंटीग्रेशन कांस्टेंट भी आप कह सकते हो सी। यहाँ से आप ये वैल्यू बता सकते हो। तो ये हमने बात करी, जब आवेश का वितरण सरल रेखा में हो तो किस तरीके से विद्युत क्षेत्र और विद्युत विभव की हम कैलकुलेशन करते हैं। अब देखिए बच्चों, इसी तरीके से आवेशित वर्ताकार वलय, अब यहाँ पर भी आवेश का वितरण रेखीय रूप से है। तो देखिए आवेशित या वर्ताकार वलय है जिसकी वजह से आपको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैलकुलेट करनी है। तो मान लो बच्चों यहाँ पर कि ये आर त्रिज्या का कोई आपका आवेशित वलय है जिस पर एक समान रूप से आवेश का वितरण है और आपको किसी बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है। तो बच्चों यहाँ पर किस तरीके से कैलकुलेशन होती है, ये जैसे कोई अल्प आवेश ले लिया यहाँ पर डी क्यू, जिसकी वजह से आपने देखा एक विद्युत क्षेत्र आ गया डी ई और आपने इसके घटक किए। इसी तरीके से अगर मैं इस तरफ़ एक और यहाँ पर अल्प आवेश ले लूँ डी क्यू, और इससे भी अगर मैं इस पी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालूं तो देखिए बच्चों यहाँ पर ये भी दूरी इसके समान होगी, ये कोण थीटा तो ये वाला कोण भी होगा थीटा, और यहाँ पर ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी होगी डीई। तो देखिए बच्चों अगर ये एंगल थीटा तो ये सामने वाला एंगल थीटा, तो इसका क्षैतिज घटक भी इसी दिशा में हो गया डीई कोस थीटा, और इसका ऊर्ध्व घटक हो गया ऊपर की ओर डीई साइन थीटा। तो यहाँ से एक चीज ये क्लियर हो गई कि भाई ऊर्ध्व घटक तो परिमाण में समान और दिशा में विपरीत होकर एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, निरस्त कर देंगे, और परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी सदिश क्षैतिज घटकों के योग से। तो यहाँ पर ये तो अपन ने दो अल्प आवेश लिए हैं, इसी तरीके से संपूर्ण आवेश के लिए निकालना हो तो बच्चों हम बोल देते हैं कि यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी समाकलन डीई कोस थीटा। यहाँ से आप इसकी कैलकुलेशन कर सकते हो। तो ये कैलकुलेशन करने पे देखिए बच्चों इसकी क्या वैल्यू निकल के आती है, ये वैल्यू निकल के आती है बच्चों के क्यू, मान लो ये दूरी कितनी है एक्स है और इसकी त्रिज्या कितनी है आर है, तो K Q R upon two into R square plus X square की पावर थ्री बाई टू। ये बच्चों यहाँ पर फॉर्मूला होता है किसके लिए, किसी भी आवेशित वलय के कारण उसके एक्स पर स्थित किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की। तो देखिए ये हमने बोल दिया, और यस एक्स दूरी पर अपन बात कर रहे हैं तो यहाँ पर दूरी हम लेंगे एक्स के क्यू एक्स। तो बच्चों ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हो गई यहाँ पर E is equal to K Q X upon K Q X upon R square plus X square की पावर थ्री बाई टू। ये होता है एक्स ये बिंदु पर। अभी जो ग्राफ आपने देखा इस ग्राफ पे वापस आइए, यहाँ पर अपन एक्स की चाहे पॉजिटिव वैल्यूज रखें चाहे नेगेटिव वैल्यूज रखें, ग्राफ बनेगा यूनिफॉर्म दोनों तरफ एक जैसा। तो यहाँ पर देखिए जब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हम निकालते हैं X is equal to zero मतलब इसी के ऊपर, इसी के केंद्र पर हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालते हैं तो बच्चों विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी ज़ीरो। अगर इस वलय के केंद्र पे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की बात की जाए तो बच्चों विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी ज़ीरो, क्योंकि यहाँ पर कोई भी आवेश नहीं है, संपूर्ण आवेश इसके बाहर है, अंदर कोई भी आवेश नहीं है, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज़ीरो। तो देखो जैसे x is equal to zero रखा तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज़ीरो। अब जैसे जैसे दूरी बढ़ेगी तो यहाँ पर देखिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान बढ़ते जाता है। कहाँ तक बढ़ता है बच्चों ये? ये दोनों साइड में बढ़ते जाता है। कहाँ तक? जब तक x की वैल्यू प्लस माइनस, जब तक x की वैल्यू प्लस माइनस are बटा रूट दो के इक्वल ना हो जाए। और जैसे ही r बटा रूट दो होता है तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता मैक्सिमम, और उसके बाद से दूरी बढ़ने पर फिर से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता घटते हुए जाती है। तो ये बनता है बच्चों ग्राफ यहाँ पर किसी भी समावेशित वलय के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए। इसी तरीके से अगर हम विभव की बात करें तो बच्चों सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पर विभव का होगा, लेकिन विभव अदिश राशि होती है तो यहाँ पर घटकों का कॉन्सेप्ट नहीं होगा। और सीधी हम यहाँ पर दूरी कैलकुलेट करते हैं जो कि हो गई root of R square plus X square. तो v is equal to हमने बोल दिया K Q upon root of R square plus X square. तो बच्चों ये हो गया विभव उस आवेशित वलय के x पर, किसी दूरी पर x, किसी दूरी x पर। अगर केंद्र पर बात की जाए तो केंद्र पर x is equal to zero, जैसे अभी मैंने पीछे बताया विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए, तो केंद्र पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता तो जीरो होगी, लेकिन बच्चों विभव का मान केंद्र पर अशून्य होगा। किसी भी चालक के अंदर विभव का मान उतना ही होता है जितना इसके पृष्ठ पे होता है, जितना इसके सतह पर होता है। तो देखो केंद्र पे भी विभव उतना ही होगा जितना इसकी सतह पे। तो केंद्र पे हम इसको लेके आते हैं तो सिर्फ x की वैल्यू यहाँ पर आपको बच्चों जीरो करनी है, तो आर स्क्वायर का रूट हो गया आर, तो आपको विभव की वैल्यू मिल गई K Q upon capital R. इसी तरीके से केंद्र से बहुत अधिक दूरी पर अगर बोल दिया जाए कि भाई इस दूरी x की तुलना में जो इस वलय की त्रिज्या है वो नगण्य है, तो बच्चों उस स्थिति में आप r की वैल्यू ले सकते हो यहाँ पर जीरो, और ये बन जाता है K Q upon X square. तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और के क्यू अपॉन एक्स बन जाता है आपका विभव। तो देखिए वही कॉन्सेप्ट आ जाता है बिंदु आवेश वाला। हम क्या मान सकते हैं उस स्थिति में कि भाई उस वलय पे जो आवेश था वो सारा आवेश एक जगह पर केंद्रित है। ये इस तरीके से वलय हो गई बच्चों, इससे किसी भी दूरी पर, जो दूरी क्या है इसकी त्रिज्या की तुलना में काफी अधिक है, तो हम क्या मान सकते हैं कि भाई यहाँ पर जो आवेश है वो संपूर्ण आवेश एक जगह पर केंद्रित है, जिसको आप बिंदु आवेश कह सकते हो। तो ये हो गया बच्चों इसका कॉन्सेप्ट। <clears throat> चलिए इसी तरीके से ये तो अपन ने बात करी रेखीय आवेश के लिए। अब बच्चों अपन बात करते हैं पृष्ठीय आवेश कि यदि आवेश का वितरण किसी दिए गए पृष्ठ में हो तो किस तरीके से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और विभव चेंज होगा, परिवर्तित होगा। तो चलिए बच्चों सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं अनंत समतल आवेशित चादर की। तो एक अनंत लंबाई चौड़ाई की एक आवेशित चादर है जिसके कारण से अपन विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की बात कर लेते हैं। तो जैसे बच्चों यहाँ पर ये डायग्राम में रिप्रेजेंट किया हुआ है कि ये हमारे पास में कोई एक चादर है, अनंत है, आवेशित है, लेकिन यह है कुचालक। क्या कंसिडरेशन लिया है यहाँ पर? कुचालक। आप क्लियरली डायग्राम से देख सकते हो, कुचालकों में आवेश का वितरण संपूर्ण आयतन में होता है एक समान रूप से, जबकि जो चालक होते हैं उनमें बच्चों आवेश का वितरण होता है बाह्य पृष्ठ पर। अगर यही चालक होता तो ये पूरा का पूरा आवेश इसके सिर्फ और सिर्फ आउटर सरफेस पे होता, बाह्य पृष्ठ पे होता। तो इससे किसी दूरी आर पे अगर आपको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है तो बच्चों सिंपल सी चीज ध्यान रखो कि अनंत लंबाई चौड़ाई की जो चादर हो, चाहे वो चालक हो चाहे कुचालक हो, तो उनके लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता दूरी पर निर्भर नहीं करती। तो यहाँ पर कुचालक पृष्ठों के लिए देखिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है E is equal to sigma upon two epsilon naught, और क्लियरली यहाँ पर मैंने मेंशन किया है कि भाई E की वैल्यू R पर निर्भर नहीं करती। तो अगर E और R में यहाँ पर आपसे ग्राफ पूछ लिया जाए तो बच्चों ये ग्राफ बनेगा हमेशा straight line parallel to X axis. X axis के समांतर एक सरल रेखा ये ग्राफ बनेगा, और ये सरल रेखा हमेशा ही बताएगी कि भाई विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है नियत, जिसकी वैल्यू होती है sigma upon two epsilon naught. ये चीज हमने यहां पर बात करी। इसी तरीके से बच्चों विभव की बात करते हैं तो देखिए विभव क्या होता है यहां पर, V is equal to sigma upon two epsilon naught into R. ये हम यहां पर विभव और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की बात करते हैं। आगे चल के बच्चों मैं एक रिलेशन भी बताऊंगा, आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जो विभव है वो होता है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता गुणा दूरी, कितनी दूरी पर आप बात कर रहे हो, V is equal to E into D. यहां पर जो दूरी है बच्चों वो है आर, इसलिए मैंने यहां पर बात करी है sigma upon two epsilon naught तो हो गई विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इंटू are, तो V is equal to E into R, या हमने इसको लिख दिया sigma upon two epsilon naught into R, ये हो गया आपका विभव। तो एक चीज यहां पर क्लियरली आपको दिख रही होगी कि विभव का मान जो है वो दूरी के समानुपाती है, जैसे जैसे दूरी बढ़ेगी वैसे वैसे विभव का मान भी बढ़ेगा यहां पर। चलिए बच्चों नेक्स्ट अपन बात करते हैं दो आवेशित समतल चादरों के कारण विद्युत क्षेत्र। दो आवेशित समतल चादरें हैं और दोनों चादर कैसी हैं बच्चों, यहाँ पर कुचालक हैं। तो इन दोनों के कारण से तीन अलग-अलग स्थितियों पर, अब इन चादरों को या तो आप इस तरीके से समझ सकते हो या आप डायरेक्टली कह सकते हो कि भाई इस तरीके से दो पृष्ठ हैं, एक चादर ये इस तरीके से है, एक चादर ये इस तरीके से है, आवेश है इनके अंदर, कुचालक है तो ये आवेश कुछ यहां पर है इस तरीके से। और तो इस तरीके से ही बच्चों आपको क्वेश्चन दिया जा सकता है, इधर पूछ लिया, बीच में पूछ लिया और राइट साइड में पूछ लिया, तीन अलग-अलग स्थितियों में। तो देखो बच्चों बीच वाली स्थिति पे अगर मैं बोलता हूं इसको ए और इसको बोलता हूं बी, तो इसका विद्युत क्षेत्र हो गया बच्चों ई ए और इसका विद्युत क्षेत्र हो गया ई बी। तो एक चीज मैंने अभी आपको शुरू में, लेक्चर के शुरू में मैंने आपको एक चीज बताई कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है धनावेश से बाहर, तो ये धनावेश है, इस बिंदु पे निकालना है तो इससे बाहर हो गई ये ई ए की वैल्यू, ये ई बी हो गया, इसके लिए भी धनावेश से बाहर, तो ये हो गया धनावेश से बाहर। तो बच्चों दोनों अगर धनावेशित हैं तो देखिए मध्य बिंदु पर ई ए माइनस ई बी दोनों विपरीत दिशाओं में है, तो यहां पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी ई ए माइनस ई बी।
इसी तरीके से अगर मैं बाहर वाले बिंदुओं पर बात करता हूं तो ये धनावेश, धनावेश के लिए बाहर, ये भी धनावेश तो इस वाले धनावेश के लिए भी बाहर, दोनों एक दिशा में हो गई, तो यहां पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हो गई ई ए प्लस ई बी। इसी तरीके से बच्चों मैं इधर वाले बिंदु पे बात करता हूं तो देखिए धनावेश के लिए बाहर, इस वाले धनावेश के लिए भी बाहर, तो इधर भी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या हो गई ई ए प्लस ई बी। अगर इसको आप ई ए प्लस ई बी बोलते हो तो बच्चों आपको लिखना पड़ेगा कि ये वाला हो गया minus of E A plus E B. Minus क्यों लगाया, देखिए दिशाएं विपरीत हैं यहां पर। तो इस तरीके का कॉन्सेप्ट होता है कि अगर दो समतल चादरें आपको दी हुई हो और दोनों आवेशित हों, कुचालक हो, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रताएं होती हैं ये इस तरीके से। अब इसी में देखिए कुछ स्पेशल केस की अपन बात करें, ई ए ई बी अगर दोनों के पृष्ठ आवेश घनत्व अलग अलग हैं तो आप कह सकते हो कुछ इस तरीके से sigma A upon two epsilon naught plus sigma B upon two epsilon naught, ये चीज आप कह सकते हो। इसी तरीके से क्यू बिंदु पर और इसी तरीके से आर बिंदु पर, मतलब लेफ्ट राइट और मिडल तीनों बिंदुओं पर, दाईं तरफ बाईं तरफ और बीच में, तीनों जगह पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। ये मैंने सिंपल कॉन्सेप्ट से यहां पर समझा दिया। अब देखिए अगर मैं बोलता हूं कि भाई दोनों के पृष्ठ आवेश घनत्व समान है, मतलब एक का प्लस सिग्मा और एक का माइनस सिग्मा, तो बच्चों बीच वाले बिंदु पर तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हो गई जीरो, क्योंकि दोनों विपरीत दिशाओं में थे, तो ई ए माइनस ई बी अब दोनों हो गए समान और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हो गई जीरो। और बाहर वाले बिंदु पर अच्छा sigma A is equal to plus sigma और sigma B minus sigma, yes, अगर इस तरीके से बोल दिया जाए एक प्लेट धनावेशित और दूसरी प्लेट ऋणावेशित, तो देखिए बच्चों अब की बार बीच में देखिए धनावेश के लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बाहर, ऋणावेश के लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अंदर, तो अब की बार अंदर की तरफ विद्युत क्षेत्र की तीव्रताएं समान दिशा में हो गई, तो परिणामी क्या हो गया sigma upon two epsilon naught plus sigma upon two epsilon naught, मतलब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बन गई सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन, और इस विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा हो गई बच्चों धनावेश से ऋणावेश की ओर, ये इस तरीके से। तो इस तरीके से हम बात करते हैं कि किस आवेश वितरण का क्या रोल रहता है यहां पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैलकुलेट करने के लिए। चलिए बच्चों नेक्स्ट अपन बात करते हैं आवेशित चालक चादर। ये अब तक अपन ने बात करी कुचालक चादर की, अब अपन बच्चों बात कर रहे हैं चालक चादर। तो देखिए जैसे यहां पर आप क्लियरली देख पा रहे हो कि आवेश सिर्फ और सिर्फ इसकी आउटर सरफेस पे, अब अंदर आयतन में नहीं है। तो चालक चादर हो जो आ, आपकी आवेशित हो और अनंत इसकी ओर छोर हो, मतलब लंबाई चौड़ाई अनंत हो, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है बच्चों sigma upon epsilon naught, sigma upon epsilon naught. और विभव की बात करें तो विभव की वैल्यू बन जाएगी आपकी सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नोट, ये तो विद्युत क्षेत्र हो गया गुणा आर, ये हमने बात करी यहां पर। यहां पर भी बच्चों अगर मैं ग्राफिकल रिलेशन की बात करता हूं, ग्राफ की बात करता हूं ई और आर में, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता दूरी पर निर्भर नहीं करती, इसका मतलब यहां पर भी ग्राफ बनेगा एक्स एक्सिस के समांतर सरल रेखा, लेकिन अब की बार यहां पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नोट। ये कॉन्सेप्ट हो गया यहां पर इसका। चलिए और देखते हैं अपन आवेशित चालक गोला।
अब बात करते हैं कि एक गोले पे आवेश का वितरण हो, आवेशित हो और चालक है। तो चालक गोले पर देखिए बच्चों, अपन दो स्थितियों की बात करते हैं, ये एक ठोस गोला हो गया और एक खोखला गोला हो गया। चालक है तो दोनों ही स्थितियों में आवेश तो होगा इसके बाह्य पृष्ठ पर। तो देखिए आप क्लियरली देख सकते हो, दोनों पर प्लस क्यू प्लस क्यू आवेश का वितरण है, तो आवेश का वितरण कहां पर है, बाह्य पृष्ठ पर। अब हमें इसके लिए तीन अलग-अलग स्थितियों पर विद्युत क्षेत्र और विद्युत विभव की कैलकुलेशन करनी होती है। तो कौन-कौन सी स्थितियां होती है, चालक गोले से बाहर, चालक गोले की सतह पर और अंदर। तीन अलग-अलग स्थितियों पर हम विद्युत क्षेत्र और विद्युत विभव की बात करते हैं। चलिए बच्चों, सबसे पहले अपन स्टार्ट करते हैं इसके बाहर से। तो चालक गोले के बाहर, तो बच्चों चालक गोले के बाहर जैसे ही अपन मान लो कि ये आपका चालक गोला है, इससे बाहर किसी भी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैलकुलेट करते हो, तो सिंपल सी चीज हमेशा आप ध्यान रखो यहाँ पर कि भाई किसी भी दूरी पर विद्युत क्षेत्र निकालते हो तो आप ये मान लो कि भाई ये जो गोला है इस पे आवेश है, ये एक जगह पर कॉन्सेंट्रेटेड है, एक जगह पर ये केंद्रित है, तो आप इसको बिंदु आवेश कह सकते हो। तो बिंदु आवेश से उसके केंद्र से जितनी दूरी ले रहे हो उतनी दूरी पर आप विद्युत क्षेत्र निकाल दो और ये ई आउट की वैल्यू बन जाती है बच्चों K Q upon R square, K Q upon R square. अब देखिए यहां पर ये जो रिलेशन है इसको सिग्मा के टर्म्स में भी दिया हुआ है, तो आप सिग्मा के टर्म्स में भी कह सकते हो। सिग्मा इज इक्वल टू हो गया Q upon A, sigma is equal to हो गया क्यू अपॉन ए, तो क्यू इज इक्वल टू बच्चों आप कह सकते हो सिग्मा इंटू ए। तो यहां पर आप ये रिलेशन भी कह सकते हो sigma A upon R square, K sigma A upon R square, ये रिलेशन भी आप कह सकते हो, या के को फोर पाई एप्सिलॉन नॉट लिख के ये इस तरीके का रिलेशन भी आप डेराइव कर सकते हो। तो आपको तो बेसिक ये रिलेशन ध्यान रखना है कि भाई बिंदु आवेश के लिए आर दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हो गई K Q upon small R square. यहां पर इस गोले की त्रिज्या हमने ली है बच्चों कैपिटल आर। चलिए इसी तरीके से विभव की बात करते हैं, तो बाहर स्थित बिंदु पर तो सेम ही कॉन्सेप्ट। अगर मैं वापस से आर दूरी पर बच्चों विभव की बात करता हूं तो यहां पर विभव हो गया K capital Q upon small R, ये हमने विभव की बात कर ली यहां पर। अगर सतह पर आ जाए तो सतह पर सिर्फ एक चीज का ध्यान रखना है कि भैया आपका गोला था, इतनी देर तो आप बात कर रहे थे इसके बाहर किसी बिंदु पर, अब इसकी सतह पे ही आ गए, इसकी खुद की त्रिज्या थी कैपिटल आर, तो बच्चों सतह पे आने पे अब स्मॉल are बराबर हो जाएगा किसके, कैपिटल आर के। तो जो आपने फॉर्मूले अभी कैलकुलेट करें वहां पर आप बोल दो कि भाई ई सरफेस, ई सतह की तो वैल्यू हो गई बच्चों K Q upon capital R square, और we surface की वैल्यू हो गई यहाँ पर K Q upon capital R, ये आप कह सकते हो। तो इस तरीके से आप विभव और विद्युत क्षेत्र की तीव्रताएं दो स्थितियों में आपने देखी, बाहर और सतह पर। चलिए बच्चों अंदर वाले पृष्ठ की बात करते हैं कि इस पृष्ठ के अंदर किसी भी बिंदु पर आपसे विद्युत क्षेत्र पूछ ले, तो जैसा कि अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको वलय की बात करी थी तब मैं समझाया था कि भाई संपूर्ण आवेश जब इसके पृष्ठ पे है तो अंदर तो इस पे कोई आवेश है ही नहीं, अंदर कोई आवेश नहीं है, इसका मतलब इसके अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता चाहे केंद्र पे पूछ ले चाहे किसी भी बिंदु पर पूछ ले, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता तो होगी जीरो, लेकिन विभव का मान उतना ही होगा जितना इसकी सतह पे था। तो V in is equal to आप कह सकते हो वी सरफेस, और इसकी वैल्यू होती है K Q upon capital R. तो हमेशा ध्यान रखना, किसी भी चालक गोले के लिए विभव का मान संपूर्ण आयतन में नियत रहता है, एक समान रहता है, और इसका मान उतना ही होता है जितना पृष्ठ पर विभव का होता है, मतलब K Q upon capital R. चलिए बच्चों, इसके अपन ग्राफ बनाते हैं यहाँ पर, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का दूरी के साथ में और विद्युत विभव का दूरी के साथ में। तो बच्चों देखिए, तीनों स्थितियाँ हमने बात करी कि साहब हम चलना शुरू कर रहे हैं गोले के केंद्र से, मतलब small r is equal to zero से। चलिए सबसे पहले विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की बात करते हैं। तो गोले के केंद्र से हमने चलना शुरू किया, तो जब तक इसके पृष्ठ पे ना पहुँच गए, पृष्ठ के ठीक पहले तक विद्युत क्षेत्र की तीव्रता थी जीरो, क्योंकि अंदर आवेश ही नहीं था। तो हमारा ग्राफ बना इसी के समांतर सरल रेखा, मतलब कोई ग्राफ में वेरिएशन नहीं हुआ। उसके बाद जैसे ही हम पृष्ठ पे पहुँच गए तो पृष्ठ पे हो गया बच्चों small r is equal to capital R, तो आपको एक विद्युत क्षेत्र मिल गया नियत परिमाण का, जिसको आपने बोल दिया ई सरफेस, और ये कांस्टेंट है, नियत है। अब इसके बाद जैसे ही स्मॉल are की वैल्यू कैपिटल आर से ज्यादा हुई तो बच्चों अपन आगे गोले से बाहर, गोले से बाहर आते ही विद्युत क्षेत्र की तीव्रता दूरी के व्युत्क्रमानुपाती हो गई, तो ये बन गया इसका ग्राफ। सिमिलरली विभव की बात करते हैं, तो अभी मैंने एक चीज बोली कि गोले के लिए कि चालक गोला है तो अंदर चाहे केंद्र पे बात करो चाहे अंदर किसी भी बिंदु पर बात करो, विभव का मान उतना ही होगा जितना पृष्ठ पे है। तो देखिए एक समान है इसकी वैल्यू, और ये वी एस मतलब वी सरफेस बोल दिया इसको, और ये small r is equal to capital R. जैसे ही पृष्ठ के बाहर आए तो विद्युत क्षेत्र की, विद्युत विभव की वैल्यू दूरी के साथ घटती हुई प्रतीत हो रही है, यहाँ पर ये घट रही है। चलो बच्चों, ये अपन ने बात कर ली पृष्ठीय आवेश की। अब अपन बात करते हैं आयतन आवेश की, कि यदि आवेश का वितरण किसी दिए गए आयतन में हो तो किस तरीके से उसके लिए विभव और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकलेगी। तो बच्चों बात करते हैं यहाँ पर आयतन आवेश की। आयतन आवेश में मैंने ले लिया यहाँ पर आवेशित अचालक या कुचालक गोला। तो कुचालक गोला है मतलब आवेश उसमें संपूर्ण आयतन में फैला हुआ है, ये ले लिया हमने कि आवेश यहाँ पर संपूर्ण आयतन में फैला हुआ है। गोले की त्रिज्या है कैपिटल आर, और इससे हम तीन अलग-अलग स्थितियों पर विद्युत क्षेत्र विद्युत विभव निकालेंगे, जैसे अभी पीछे अपन ने चालक गोले के लिए बात करी। तो बच्चों सबसे पहली चीज, बाहर वाले बिंदु पर तो मैं लूँगा तो चाहे चालक गोला हो चाहे कुचालक गोला हो, हम ये मान सकते हैं कि भाई संपूर्ण आवेश उसके केंद्र पर है। इसका मतलब यहाँ पर भी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता तो हो गई K Q upon R square, और विभव की वैल्यू हो गई बच्चों K Q upon small R. Surface पे आएँगे तो भी यही चीज होगी, यहाँ पर सतह पर आ जाएँगे तो भी बच्चों यही होगा। सतह पर आ जाएँगे तो small r is equal to capital R रख देंगे, जो चालक गोले के लिए पढ़ा था वही कॉन्सेप्ट यहाँ पर है। लेकिन जो वैल्यू चेंज होती है बच्चों वो होती है गोले के अंदर, क्योंकि अब की बार हमारा कुचालक गोला है, कुचालक गोला है तो मान लो कि ये है, मैंने कोई कुचालक गोला ले लिया यहाँ पर, और इसके अंदर किसी बिंदु पर, मान लो इस वाले बिंदु पर मैं निकाल रहा हूं, ये इसके केंद्र से इस दूरी पर, तो इतना गोला लेना पड़ेगा मेरे को।
और ये हो गया बाहर वाला गोला कैपिटल आर, ये स्मॉल are. तो अब की बार संपूर्ण आयतन में आवेश का मान है, तो इस अंदर जिस पृष्ठ में आप बात कर रहे हो उसमें भी कुछ ना कुछ आवेश तो परिबद्ध होगा, मतलब आयतन में यहाँ पर आवेश का मान तो है। तो बच्चों यहाँ पर आप कॉन्सेप्ट यूज करते हो आयतन आवेश घनत्व, जिसको रिप्रेजेंट करते हैं रो से। तो रो को हम बोलते हैं कुल आवेश बटा संपूर्ण आयतन, ये होता है आपका रो, ये वाला कॉन्सेप्ट यूज करते हो। अब छोटे वाले गोले का जो भी आयतन है, मतलब चार बटा तीन पाई स्मॉल आर क्यूब, तो यहाँ पर बच्चों छोटे वाले में अगर आवेश बोलते हो आप क्यू डैश, तो क्यू डैश की वैल्यू होगी Q small R cube upon capital R cube. इस पे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपको। तो यहाँ से आपने अंदर वाले गोले पर आवेश निकाल लिया। अब आप विद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी निकाल सकते हो, विभव की वैल्यू भी निकाल सकते हो। तो देखिए बच्चों, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता तो होती है K Q small R upon capital R cube, ये होती है बच्चों ई इन। अंदर की तरफ विद्युत क्षेत्र की तीव्रता दूरी के समानुपाती होगी। कुचालक गोले के अंदर केंद्र से जैसे जैसे पृष्ठ की ओर चलते हैं तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता दूरी बढ़ने पर बढ़ेगी, पृष्ठ पे आके उसकी वैल्यू नियत हो जाएगी और पृष्ठ से निकलने के बाद उसकी वैल्यू दूरी के साथ घटेगी। विभव की बात करते हैं तो बच्चों विभव का फॉर्मूला होता है V in is equal to K Q three capital R square minus small R square upon two capital R cube. ये बच्चों अपन विभव की बात करते हैं किसी भी आर दूरी के गोले के लिए अंदर, स्मॉल are त्रिज्या के गोले के लिए। अगर बच्चों मैं बात करता हूं इसके केंद्र पे, हमारे कुचालक गोले के केंद्र पर यदि मेरे को विभव कैलकुलेट करना हो तो बच्चों स्मॉल are की वैल्यू आप रख दोगे जीरो। स्मॉल are की वैल्यू आपने रख दी यहां पर जीरो, तो जैसे ही आपने स्मॉल are zero रखा तो वी सेंटर केंद्र, वी केंद्र इज इक्वल टू आ गया बच्चों ये तीन बटा दो K Q upon R. K Q upon R होता है इसकी सतह पर, तो हम ये कह सकते हैं कि भाई कुचालक गोले पे जितना आवेश उसकी सतह पर होता है केंद्र पर उसका तीन बटा दो गुना होगा। ये हो गया वी सरफेस. ये चीज आप यहां से कह सकते हो। तो ये अपन ने बात करी कुचालक गोले के लिए। चलिए बात करते हैं बच्चों इनकी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन की। तो ये मैंने सबसे पहले विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के साथ में इसके ग्राफ की बात करी। तो बच्चों देखिए मैंने क्या बताया कि अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता दूरी के साथ बढ़ती है, तो ये बन गया सरल रेखीय ग्राफ किसके लिए, अंदर वाली स्थितियों के लिए। जैसे ही सतह पर पहुंच गए तो इसकी वैल्यू नियत हो गई यहाँ पर, और जैसे ही पृष्ठ के बाहर निकले तो ये घट घटते हुए जा रहा है यहाँ पर। इसी तरीके से अब की बार विभव देखिए, केंद्र पर बच्चों विभव की वैल्यू हो गई अधिकतम तीन बटा दो किसका, सतह पर विभव का, और उसके बाद जैसे जैसे दूरी बढ़ रही है तो विभव घट रहा है, और सतह पर इसकी वैल्यू फिर से हो गई कांस्टेंट वी एस, और सतह से बाहर निकलते ही दूरी आर के साथ में इसकी वैल्यू घट रही है। तो ये बन गया इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। तो ये बच्चों अपन ने बात करी है अलग-अलग आवेश वितरणों के लिए किस तरीके से विभव की वैल्यू हम कैलकुलेट करते हैं।
चलिए बच्चों, और हम कुछ स्पेसिफिक फिगर्स देखते हैं यहाँ पर। जैसे ये ले लिया हमने, एक समान रूप से आवेशित अर्धवर्ताकार वलय। ये हमारी कोई अर्धवर्ताकार वलय है और यहाँ पर हम केंद्र पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालते हैं। तो बच्चों एक चीज तो ये वलय है, मतलब आवेश का वितरण सरल रेखा में है, पृष्ठ पे मतलब सरल रेखा में है। तो लैम्डा इज इक्वल टू हो गया बच्चों क्यू अपॉन एल, लंबाई, आवेश बटा लंबाई। तो देखिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है यहाँ पर टू के लैम्डा अपॉन आर, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हो गई यहाँ पर टू के लैम्डा अपॉन आर, और विभव की वैल्यू हो गई बच्चों यहाँ पर के क्यू अपॉन आर, विभव की वैल्यू हो गई के क्यू अपॉन आर. तो ये आपको ध्यान रखना है अर्धवर्ताकार वलय के लिए। तो टू के लैम्डा अपॉन आर तो हो गई विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और विभव की वैल्यू हो गई के क्यू अपॉन आर. चलिए बच्चों नेक्स्ट अपन बात करते हैं अनंत लंबाई का आवेशित बेलन। अब अनंत लंबाई के बेलन की बात हो रही है यहाँ पर। ये एक चालक बेलन है और इस तरफ मैं बात कर रहा हूं कुचालक बेलन की। क्लियरली आप देख सकते हो चालक और कुचालक में फर्क कैसे आप देख सकते हो डायग्राम देख के। यहां पर आवेश का वितरण संपूर्ण आयतन में है और यहां पर आवेश का वितरण सिर्फ और सिर्फ पृष्ठ पे होता है यहाँ पर। तो बच्चों किस तरीके से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और ये होती है, तो बेलन में हम यहाँ पर क्या कंसिडरेशन लेते हैं कि मान लो कि भाई इसकी कोई भी ऊंचाई है एच और यहाँ पर जो आवेश का वितरण है वो है इसकी लंबाई के अनुदिश, मतलब यहाँ पर भी रेखीय आवेश घनत्व का कॉन्सेप्ट होगा। तो बच्चों बेलन के लिए भी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है इसके बाहर स्थित बिंदु पर, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है टू के लैम्डा अपॉन आर. और सतह पर, तो सतह के लिए बच्चों क्या बन जाएगा, small R is equal to capital R. तो सतह के लिए ये क्या हो गया, टू के लैम्डा अपॉन कैपिटल आर। ये तो हमने बात कर ली किसके लिए, कुचालक गोले के लिए। लेकिन अगर चालक के हम अंदर की बात करते हैं तो चाहे चालक हो तो चालक और कुचालक में यहां पर बच्चों कॉन्सेप्ट सेम ही होगा जो अभी अपन ने पीछे डिस्कस किया है। और वो कॉन्सेप्ट क्या है कि चालक गोले के अंदर तो, चालक बेलन के अंदर तो कोई आवेश है नहीं, तो उसके लिए तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अंदर की ओर जीरो। लेकिन कुचालक है बेलन यहां पर आपका, तो उसके लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी। तो उसके लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अभी जो अपन ने पहले कॉन्सेप्ट पढ़ा कि भाई ई इन की वैल्यू होगी टू के lambda upon R cube into R, ये बोल दिया हमने। टू के lambda upon R cube into small R, ये बोल दिया। ये आप डायरेक्टली कह सकते हो lambda R upon two pi epsilon naught R square. तो यहां से हमने बोला टू के lambda upon R cube into small R, मतलब अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कुचालक बेलन के लिए समानुपाती होगी बच्चों, और यहां पर तो अंदर के लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है जीरो। तो ये कॉन्सेप्ट हम यूज करते हैं यहाँ पर।
चलिए बच्चों नेक्स्ट बात करते हैं। आवेशित अर्धगोला। तो आवेशित अर्धगोला है तो वापस से वही कॉन्सेप्ट केंद्र पे निकालना है, आवेशित अर्धगोला है तो संपूर्ण आवेश इसके पृष्ठ पे और इसके केंद्र पे निकालना है आपको इस तरीके से, ये जो आपको डायग्राम में रिप्रेजेंट किया हुआ है। तो बच्चों यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैसे निकालेंगे, तो क्या कॉन्सेप्ट होता है, अगर मैं इसको संपूर्ण एक पूरा गोला लेके और इसको कंसिडरेशन में ले लूं तो देखो बच्चों यहाँ पर कंप्लीट के लिए तो आवेश का वितरण यहाँ पर दिए गए पृष्ठ में है, तो संपूर्ण आवेशित पृष्ठ के कारण तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी हो गई, sigma upon two epsilon naught, और यहाँ पर आधा गोला है तो उसका आधा हो गया sigma upon four pi, sigma upon four epsilon naught, sigma upon four epsilon naught. इसी तरीके से विभव की बात करें तो बच्चों इसकी त्रिज्या यदि मैं बोलता हूं कैपिटल आर है तो विभव की वैल्यू हो गई V is equal to sigma upon two epsilon naught into capital R, ये हो गया आपका विभव। चलिए बच्चों नेक्स्ट चकती की बात करें, यदि कोई हमारी चकती है जो एक समान रूप से आवेशित है तो इसके लिए हम इसके एक्स से, इसके एक्स पर किसी दूरी पर हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैलकुलेट करते हैं। तो बच्चों इसके लिए फॉर्मूला होता है sigma upon two epsilon naught into one minus x upon root R square plus x square plus R square या R square plus X square, जो भी लेना चाहो। ये हो गई यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। इस तरीके से आप कैलकुलेशन कर सकते हो इसकी। बच्चों चकती पर कुल आवेश की बात की जाए तो कुल आवेश क्या हो गया यहाँ पर, sigma is equal to Q upon A, तो यहाँ से आप बता सकते हो Q is equal to sigma into A, और ए कितना हो गया इसका पाई आर स्क्वायर. यदि x tends to zero, x tends to zero मतलब यहाँ पर अगर चकती के पृष्ठ पे ही किसी बिंदु पर या चकती के केंद्र पर बच्चों विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की बात करते हैं तो ये हो गया sigma upon two epsilon naught, तो वही अनंत समतल चादर की तरह व्यवहार करेगी, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हो गई sigma upon two epsilon naught. तो बच्चों इस तरीके से अपन ने अलग-अलग फिगर्स के लिए बात करी, अलग-अलग फिगर्स के लिए बात करी कि किस तरीके से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकलेगी, किस तरीके से विद्युत विभव निकलता है। तो नेक्स्ट लेक्चर में बच्चों अपन बात करेंगे पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस किस तरीके के बनते हैं। अब तक जो अपन ने डिस्कस किया है विद्युत क्षेत्र, विद्युत विभव अलग-अलग आवेश वितरणों के लिए, तो इस पे बच्चों अपन देखेंगे पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस किस तरीके के बनते हैं, और साथ ही अपन नया टॉपिक भी नेक्स्ट लेक्चर में स्टार्ट करने वाले हैं। सो थैंक यू बच्चों, आज का लेक्चर देखने के लिए थैंक यू। जो बच्चे नए हैं मैं वापस रिपीट करता हूं बच्चों, हमारे चैनल पे, हमारे ऐप पे कंटिन्यूअसली बने रहिए। आपको आपके कॉम्पिटिटिव सेक्शन के लिए, चाहे वो आईसीआर हो, नीट हो, जेई हो, किसी भी कॉम्पिटिटिव सेक्शन के लिए आपको प्रिपेयर करना है तो बच्चों ये बेस्ट, सबसे बेस्ट, मैं तो कहूँगा सबसे बेस्ट फिजिक्स प्लेटफॉर्म है जहां पे आप इसका फायदा ले सकते हो। सो थैंक यू बच्चों फॉर वॉचिंग द वीडियो। अगले लेक्चर में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ में। Thank you.